एक, दो, तीन, चार, पाँच। जी हाँ दोस्तों, एक किलोवाट, दो किलोवाट, तीन किलोवाट, चार किलोवाट या पाँच किलोवाट का grid connect solar rooftop system अगर आप अपने घर के ऊपर लगवाना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए खास ये ई बुक हमने लॉन्च की है। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि भाई ये जो बुक है ये हमारे ही स्टूडेंट्स, जी हाँ दोस्तों, हमारा जो ऑनलाइन इंटरेक्टिव ट्रेनिंग सेशन होता है उन्हीं स्टूडेंट्स ने इन बुक्स को भी कंपाइल किया है। मैं खासकर अशोक जी का, प्रणव का, प्रणव सिक्केवाल का और प्रणामी मैडम का तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूँगा कि भाई उन्होंने दिन रात एक कर दिया इस बुक को कंपाइल करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, इस बुक में हर उस क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा जो आपके दिमाग में एक grid connect solar rooftop system लगवाने से पहले उठता है। पहले क्या, बाद में की जो चीज़ें हैं वो भी इस बुक में आपको मिल जाएंगी। इनफैक्ट मेरा तो यही रिकमेंडेशन होगा कि अगर आप सही में अपने घर पे खुद एक सिस्टम कैसे लगता है, क्या-क्या चीज़ें देखनी होती है, क्या-क्या चीज़ें देख सकते हैं, क्या कंपोनेंट्स होते हैं, कैसे उनका सिलेक्शन होता है, साइजिंग, डिज़ाइनिंग, कॉस्टिंग, उसका payback, ये सब अगर आप जानना चाहते हैं तो आपके लिए ये बुक सही में एक फ़ायदेमंद इन्वेस्टमेंट होगा। अब ये बुक आप कहाँ से ले सकते हैं, कितने रुपए में ले सकते हैं और इस बुक में क्या-क्या कवर किया गया है, वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मैं अजीत बहादुर आप सबका solar is my passion पे तहे दिल से स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे। तो चलिए अपने वीडियो के टॉपिक के साथ आगे बढ़ते हैं और इन ई बुक्स के ऊपर और भी इंफॉर्मेशन ले लेते हैं। तो पहली बात तो आपको बता दूं कि भाई यहाँ पे हमने एक किलोवाट, दो किलोवाट, तीन किलोवाट, चार किलोवाट और पाँच किलोवाट को कवर किया है। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि भाई आप ये ई बुक्स हमारी वेबसाइट यानी कि solar is my passion dot com या फिर इस वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हैं आप वहाँ पे जाके इन बुक्स को खरीद सकते हैं। आपको आपके घर के ऊपर जिस कैपेसिटी का सिस्टम लगवाना है आप वो वाली बुक यहाँ ऑनलाइन जाके खरीद सकते हैं। जैसे ही आप ऑनलाइन इसका पेमेंट करेंगे तुरंत आपके ईमेल के ऊपर ये बुक मिल जाएगी। It's very simple. मुझे यकीन है कि आप में से कई लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन भी आ गया होगा कि भाई ये वाले ई बुक्स भी हमें क्यों फ्री में नहीं मिल रहे हैं। तो दोस्तों जो लोग फ्री के कंटेंट्स की तलाश कर रहे हैं उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि भाई फिलहाल आप भी जानते होंगे कि भाई बुक्स कंपाइल करने के लिए भी मेहनत लगती है और जिन स्टूडेंट्स ने इन बुक्स के ऊपर मेहनत की है उनको उसका फल मिलना ही चाहिए। क्या है कि बुक कंपाइल करने में बहुत मेहनत लगती है और इसमें हर वो टॉपिक, मतलब कि सिस्टम कैसा होना चाहिए, कंपोनेंट्स क्या होते हैं, sizing, designing, selection, B O S, B O M, उसकी कॉस्टिंग, उसका payback, पीवी सिस्टम का प्रॉपर एनालिसिस, मेंटेनेंस कैसे होगा, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन होता है, ये सारी चीज़ें प्रॉपरली कंपाइल करनी होती है और इसीलिए इस बुक की एक प्रॉपर कीमत भी है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि भाई एक से लेकर तीन किलोवाट यानी कि वन टू थ्री किलोवाट का जो ई बुक है वो आपको
फोर डबल नाइन में मिल जाएगी।
और वहीं फोर एंड फाइव किलोवाट का जो ई बुक है वो आपको ट्रिपल नाइन में मिल जाएगा। और जैसा कि आप ये स्क्रीन पे देख सकते हैं इस बुक में ये सारे टॉपिक्स कवर किए हैं। इनफैक्ट जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पांच चैप्टर्स हैं और हर चैप्टर के अंदर प्रॉपर इंफॉर्मेशन दे रखी है। मिसाल के तौर पे चैप्टर वन में बेसिक्स ऑफ सोलर सिस्टम्स यानी कि fundamentals of photovoltaic systems, electricity के बेसिक्स, सोलर पावर एनर्जी क्या होता है, पैनल कितने टाइप्स के होते हैं, उसमें पैरेलल कनेक्शन करेंगे तो क्या होगा, सीरीज कनेक्शन करेंगे तो क्या होगा, इन्वर्टर्स कितने टाइप के होते हैं, इन्वर्टर्स का सिलेक्शन कैसे होता है, इन्वर्टर्स के specification कौन-कौन से होते हैं, इन्वर्टर्स के टाइप कौन-कौन से होते हैं, ये आपके चैप्टर नंबर वन में कवर हुआ है। साथ ही में चैप्टर टू में बाकी जो कंपोनेंट्स होते हैं यानी कि balance of systems, guidelines and site assessment कैसे होता है या आप कैसे करेंगे वो उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रखा है। और जो मेन चैप्टर है वो चैप्टर थ्री है, जिसमें फाइव किलोवाट का प्रॉपर सिस्टम डिज़ाइन यानी कि आपका सिस्टम के अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स होंगे, साइजिंग कैसे होगा, सिलेक्शन कैसे किस बेसिस पे किया गया है, कंपोनेंट का सिलेक्शन कैसे किया गया है, A C D B, D C D B, earthing, L A, mounting structure और इन सिस्टम्स का कॉस्ट क्या होगा नॉन सब्सिडाइज मार्केट में, साथ ही में इन सिस्टम्स का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या होगा, ये भी आपको उसी में बता रखा है चैप्टर थ्री में। साथ ही में चैप्टर थ्री में आपको एक पीवीसिस्ट का भी रिपोर्ट मिल जाएगा, जिसमें आप खुद देख सकते हैं कि भाई आखिर एक पाँच किलोवाट का सिस्टम एक्चुअल साइट कंडीशंस में किस तरह से जनरेशन करता है। उसके बाद चैप्टर फोर में आपका बिल एनालिसिस कैसे होगा, एम एन आर ई की सब्सिडी के लिए क्या-क्या प्रोसीजर है, सैंपल कैलकुलेशंस और पोस्ट कमीशनिंग के बाद आपको क्या करना होता है वो भी इंफॉर्मेशन दे रखा है। इनफैक्ट यहाँ पे आपको सब्सिडी के लिए कैसे एप्लीकेशन प्रोसेस होता है या क्या-क्या स्टेप्स लेने होते हैं उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दे रखा है। और आखिरी जो चैप्टर है that is chapter number five, उसमें सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस और उससे रिलेटेड जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि क्या-क्या ध्यान में रखना है, क्या-क्या ध्यान में रख सकते हैं, ये सब चीज़ें कवर की गई हैं। तो दोस्तों जो भी एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन चाहते हैं, एक प्रॉपर सीक्वेंस में चाहते हैं, एक प्रॉपर लाइन में चाहते हैं कि भाई क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, कब होता है, ये सब एक प्रॉपर सीक्वेंस में सीखना चाहते हैं, वो हमारे इस E-Books का फ़ायदा उठा सकते हैं। फ़ायदा तो हंड्रेड परसेंट होना ही है, क्योंकि आप भी जानते हैं कि भाई ये जो सिस्टम्स है अगले पच्चीस साल तक चलने हैं और इसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो कहीं ख़राब ना हो जाए और कहीं कोई आपके हाथ से कोई भूल चूक ना हो जाए या फिर आपको कोई वेंडर या डीलर राइड पर नहीं ले जाए। आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन होती है और थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए। यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, थोड़ा सा टाइम इन्वेस्टमेंट करना है, थोड़ी सी पढ़ाई करनी है, समझना है और जब आप समझ जाएंगे मुझे यकीन है कि आप अपने लिए खुद का एक सिस्टम डिज़ाइन कर पाएंगे या फिर आप अपने वेंडर से एक सही सिस्टम प्रॉपर अपने घर के ऊपर एक सिस्टम लगवा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए एक और बात बता देता हूं कि भाई ये बुक्स आप हमारी website solar is my passion dot com के ऊपर या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स हमने दे रखे हैं आप वहां से जाके इन बुक्स को खरीद सकते हैं। आशा करता हूं कि भाई जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने दिया वो आपके किसी न किसी काम आएगा। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो सही में अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी तो आप एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। क्या है कि आपका लाइक अगर हमें मिलता है तो हमें और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहना मिलती है, या English में बोल दूं कि भाई हमें एनकरेजमेंट मिलती है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक आप इंजॉय कीजिए the supreme source of energy, solar energy. जय हिंद।